नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कैसे आपको टर्किश एयरलाइन में अपनी सीट सेलेक्ट करनी है। तो सबसे पहले आपको इनकी वेबसाइट पे आ जाना है। आपको अपने वेब ब्राउज़र में सर्च कर लेना है टर्किश एयरलाइन मैनेज बुकिंग। जैसे आप इसको सर्च कर लेंगे, यहाँ पे एक ऑनलाइन चेक इन का एक ऑप्शन दिख रहा है और मैनेज बुकिंग का दिख रहा है। इसमें से आप कोई भी ऑप्शन में क्लिक कर सकते हैं। इनकी वेबसाइट का लिंक हम डिस्क्रिप्शन में भी दे देंगे, वहाँ से आप डायरेक्ट यहाँ पे भी पहुँच सकते हैं। उसके बाद आपको इसमें क्लिक कर लेना है और आप यहाँ पे देख रहे हैं टिकट नंबर और रिजर्वेशन कोड। तो यहाँ पे या तो आप टिकट नंबर डालें या रिजर्वेशन कोड डालें। टिकट नंबर इनका थर्टीन डिजिट का होगा और रिजर्वेशन कोड इनका सिक्स डिजिट्स का होगा। सिक्स डिजिट का नहीं होगा, अल्फ़ा न्यूमेरिक नंबर होगा एक, उसमें अल्फ़ाबेट्स भी होंगे या फिर नंबर्स भी हो सकते हैं, वो आपको यहाँ पे डालना है। और यहाँ पे पैसेंजर सर नेम डालना है और उसके बाद यहाँ पे क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद कुछ इस तरीके का पेज हमारा ओपन होगा। आपको नीचे स्क्रॉल करना है। नीचे स्क्रॉल करने के बाद आपको एक ऑप्शन दिखेगा पैसेंजर प्रेफरेंसेस और यहाँ पे पैसेंजर्स और सीट का ऑप्शन दिखेगा। तो सीट वाले ऑप्शन में आपको क्लिक करना है और यहाँ पे चूज़ सीट का ऑप्शन दिख रहा है, तो चूज़ सीट वाले ऑप्शन में आपको क्लिक कर लेना है। चूज़ सीट में क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे देख रहे हैं हमारी फ़्लाइट का सीट मैप यहाँ पे दिख रहा है। आपको जो भी सीट पसंद हो आप उस सीट में क्लिक कर सकते हैं। जैसे कि आपको ट्वेंटी फोर एफ़ है तो ये फ्री सीट है, इसको आप सेलेक्ट कर सकते हैं। अगर ये पेड सीट होगी तो फ्री की जगह आपको कितने एक्स्ट्रा चार्जेस देने हैं यहाँ पे शो हो जाएगा। जैसे हमको यहाँ पे ट्वेंटी सेवन एफ़ हम सेलेक्ट कर लेते हैं, उसके बाद कंटिन्यू में हम क्लिक करेंगे। कंटिन्यू का ऑप्शन आपको दिख रहा होगा नीचे, इसमें आप क्लिक करेंगे। ये टर्म्स एंड कंडीशन पढ़ने के बाद कंटिन्यू में आपको क्लिक कर लेना है। कंटिन्यू में क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे देख रहे हैं हमारी सीट जो है सेलेक्ट हो चुकी है ट्वेंटी सेवन एफ़। तो इस तरीके से आप टर्किश एयरलाइन में अपनी सीट सेलेक्ट कर सकते हैं बहुत ही आसानी से। अगर वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो हमारी वीडियो को लाइक ज़रूर करें। मिलते हैं अगली ऐसी ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। धन्यवाद।